के दिन bank nifty और nifty के कौन से ऑप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मिल सकता है और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो nifty का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। इसका पहले हम लोग एनालिसिस करेंगे, साइकोलॉजी पॉइंट ऑफ एस्पेक्ट से समझेंगे कि मार्केट में अभी फिलहाल के लिए कौन सा सेंटीमेंट चल रहा है। फिर हम लोग प्राइस एक्शन सीखेंगे, प्राइस एक्शन में देखेंगे कि मार्केट में ट्रेंड कौन सा चल रहा है और कहाँ पे मार्केट में ट्रेंड में रिवर्सल या पॉज आ सकता है, और फिर उसको ओपन इंटरेस्ट के डेटा का कंफर्मेशन लेके सीखेंगे कि यहाँ पे जो भी हम लोगों को सिनेरियो मिल रहा है उसमें प्रोबेबिलिटी और सक्सेस रेट बढ़िया कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले सेंटिमेंटल एनालिसिस करते हैं। फिर हर के लिए अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिख रहा है कि मार्केट में जो है वो डाउन ट्रेंड बना हुआ है। पिछले तीन दिनों से अगर आप देखोगे तो मार्केट ऑलमोस्ट 18,500 से लेके नीचे की साइड में 17,800 तक आ चुका है। मतलब तीन दिनों में मार्केट में ऑलमोस्ट 700 पॉइंट का डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया हुआ है। अभी फ्राइडे के दिन जनरली जो मोमेंटम होता है वो कम मोमेंटम दिखाई देता है क्योंकि वहाँ पे मार्केट में ओपन इंटरेस्ट का डेटा कम रहता है। लेकिन लास्ट फ्राइडे के सेशन में हमें अच्छा खासा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल चुका है। अभी इसके बाद मंडे के दिन मार्केट में कहाँ पे जाना चाहिए ये समझने के लिए यहाँ पे जिन्होंने सेल किया रहेगा उसका सबसे पहले उनका साइकोलॉजी समझने की कोशिश कीजिए। मार्केट ने जो लोगों ने यहाँ पे सेल के पोजीशन बनाए रहेंगे, मतलब जो लोगों ने यहाँ पर कॉल राइट किए रहेंगे, उन लोगों के लिए मार्केट नीचे जाए तो भी फर्क नहीं पड़ता, मार्केट रेंज बाउंड रहे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर ये प्रोबेबिलिटी को आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पे जो लोग ऑलरेडी प्रॉफिट में है वो कैसा सोच रहे हैं। अगर एक बार आप उनकी सोच को समझ लेते हो और अपनी सोच को उनकी सोच के साथ सिंक करते हो तो आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। अभी जो लोगों ने यहाँ पर सेलिंग के पोजीशन बनाए हैंगे, सेलिंग के पोजीशन इन द सेंस जिन्होंने कॉल की साइड में शॉर्ट के पोजीशन बनाए रहेंगे, जिन्होंने कॉल को राइट किया रहेगा, उनके लिए प्रॉफिट तब तक बढ़ता रहेगा जब तक मार्केट रेंज बाउंड रहेगा या फिर मार्केट नीचे जाएगा। अगर मार्केट रेंज बाउंड रहता है तो टाइम डीके का उनको बेनिफिट मिलता है, अगर मार्केट नीचे जाता है तो टाइम डीके के साथ साथ प्राइस एक्शन का भी उनको बेनिफिट मिलता है। उनको एक ही बारे में लॉस हो सकता है, अगर यहाँ से मार्केट एक वी शेप रिकवरी दिखाए तभी वो लोग लॉस में आ सकते हैं और तभी वो लोग अपने सेल के पोजीशन को एग्जिट करेंगे, अदरवाइज वो अपने सेल के पोजीशन को कंटिन्यू रखेंगे। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग अभी ये साइकोलॉजी समझ चुके हैं कि मार्केट ने एक अच्छा खासा 700 पॉइंट का डाउन साइड का मोमेंटम दिखा दिया, तो कल के दिन मार्केट आइदर रेंज बाउंड रहने की हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी या फिर मार्केट जो है वो डाउन साइड के मोमेंटम को कंटिन्यू रख सकता है। तो हमारे लिए सेंटिमेंटल एनालिसिस से ये कंफर्म हो गया कि इस तरीके का सिनेरियो बन सकता है। अभी मार्केट में मार्केट में नीचे अगर जाना है तो नीचे जाने से जाने के लिए हम लोगों को अगर ट्रेड लेना है तो उसके लिए प्राइस एक्शन बनना चाहिए। मतलब जो भी हम लोगों को सपोर्ट का लेवल मिलेगा, अगर सपोर्ट के लेवल के करीब आके मार्केट कंसोलिडेट करता है, रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाता है और फिर ब्रेकआउट दिखाता है, तो हम लोग यहाँ पे सेल का पोजीशन ले सकते हैं।
और मार्केट अगर ऊपर जाता है, ऊपर की साइड में कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल आता है तो यहाँ पे रिवर्सल का ट्रेड ले सकते हैं। अभी ये समझने के लिए हम लोग 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाएंगे। 15 मिनट के चार्ट को अगर आप लोग देखोगे तो पिछले तीन दिनों का डेटा हमें क्लियर कट इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट जो है वो वन साइडेड डाउन साइड का मोमेंटम लगा रहा है। तो मार्केट को यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाना पड़ेगा। जब तक मार्केट यहाँ पे कोई प्राइस एक्शन नहीं बनाता तब तक हम लोग कंफर्म डिसीजन नहीं ले सकते कि कौन से लेवल के ऊपर कौन से ऑप्शन में ट्रेड लेना है। मार्केट कल ओपनिंग के बाद अगर इसी लेवल के करीब, मतलब 17,800 का जो इंपॉर्टेंट लेवल है, इस लेवल के करीब अगर कंसोलिडेट होता है और कंसोलिडेट करने के बाद डाउन साइड के मोमेंटम को ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग 17,800 का जो पुट है वो 17,800 के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। आइडियली हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो यहाँ पे लास्ट वाला जो स्विंग हाई बना रहेगा वो स्टॉप लॉस हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं। नीचे की साइड में वन एस टू टू का टारगेट हम लोग यहाँ पर निकाल के चल सकते हैं। ऊपर की साइड के ट्रेड के लिए मैं कल बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा, क्योंकि ऊपर के साइड में अगर मार्केट को जाना है तो मार्केट को यहाँ पे कुछ ना कुछ प्राइस एक्शन बनाना पड़ेगा और फिर ओपन इंटरेस्ट के डेटा में वैसा कंफर्मेशन आना चाहिए कि पुट के साइड में राइटर लोग आ रहे हैं, तभी जाके हम लोग बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। अदरवाइज कल के दिन बाइंग के बारे में हम लोगों को ज़्यादा सोचना नहीं है। तो कल के दिन याद रखिए कि ऊपर की साइड पे हम लोगों को सेल ऑन द राइज का या फिर नीचे की साइड में सपोर्ट के लेवल के ब्रेक के बाद ही ट्रेड करना है, अदरवाइज हम लोगों को ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है। अभी देख लेते हैं कि bank nifty किस तरीके का सिनेरियो बना रहा है। अगर कल के दिन कोई अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डाला हुआ है। अभी bank nifty का अगर चार्ट हम लोग ठीक से देखेंगे तो bank nifty के चार्ट में भी आपको सेम टाइप का सिनेरियो दिख रहा है कि पिछले तीन दिनों से मार्केट जो था वो 43,600 से लेके ऑलमोस्ट 41,600 के करीब आ चुका है। मतलब bank nifty में तीन दिन में ही 2000 पॉइंट की गिरावट हम लोगों को देखने को मिल चुकी है। जब भी इतनी बड़ी गिरावट आती है तो उसके बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को एक्सपेक्ट करना चाहिए। क्यों क्यों होता है, इसके पीछे का रीज़न समझने की कोशिश कीजिए। जो लोगों ने ऊपर की रेट पर सेल किए रहेंगे उनको क्या हो जाएगा, टाइम डिके का बेनिफिट मिल जाएगा और उसमें से कुछ लोग यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करेंगे। अगर प्रॉफिट बुकिंग में मार्केट में छोटा सा अपसाइड का ट्रेंड डेवलप हो जाता है तो हम लोग उसमें ट्रेड करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं है। हम लोग कहाँ पे ट्रेड करेंगे, जहाँ पे फ्रेश बायर फ्रेश सेलर आ जाएंगे, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। प्लस अगर वहाँ पे राइटर लोग ट्रैप हो जाते हैं तो हमारे लिए वो इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर ये दो सिनेरियो मैच हो जाते हैं तो ये दो सिनेरियो में हम लोगों को एकदम क्विक और फास्ट मोमेंटम मिलेगा। ऐसा ही क्विक और फास्ट मोमेंटम ऑप्शन बायर लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि प्रीमियम सबसे ज़्यादा तभी बढ़ता है। तो हम लोग इस टाइप का सिनेरियो मार्केट में ढूंढने की कोशिश करेंगे कि जहां पे फ्रेश लोग भी इंटर हो सकते हैं और ट्रैप हुए लोगों को भी एग्जिट करना पड़ सकता है। अभी फ्रेश लोग कब इंटर होंगे, मार्केट कंटिन्यूस डाउन साइड के मोमेंटम में कोई भी प्राइस एक्शन का पैटर्न यहाँ पे नहीं बन रहा है। जब यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट होगा, रेंज बाउंड होगा, तभी लोग फ्रेश लोग यहाँ पर इंटर होंगे। तो हम लोग वेट एंड वॉच की मोड में रहेंगे कि कब जाके फ्रेश लोग यहाँ पर इंटर हो जाते हैं और ये हमें ओपन इंटरेस्ट के डेटा में समझ में आ जाता है। ये अगर आपको सीखना है तो आप मेरा फ्री वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। फ्री वाले कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है इसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है।
अगर नीचे की साइड में सपोर्ट लेवल को हम लोग ढूँढने के लिए जाते हैं तो हम लोगों को एक सपोर्ट लेवल और नीचे मिल रहा है, जो मार्केट में एक हाई प्रोबेबिलिटी वाला सपोर्ट निकल के आ रहा है, लेकिन वो बहुत ही लंबा है। तो मार्केट इतना लंबा स्ट्रेच होगा ऐसा मुझे डाउट लग रहा है, क्योंकि ग्लोबल सिनेरियो उतना निगेटिव है नहीं है। मार्केट में अभी रेंज बाउंड जोन में इंटर होने की मार्केट कोशिश करेगा। अगर आप यहाँ पे ठीक से देखोगे तो आपको पता चलेगा ये वाला प्राइस एक्शन का जो जोन है वो एक रेंज बाउंड जोन यहाँ पर निकल के आ रहा था। अगर मार्केट इस जोन में चला जाता है तो मार्केट यहाँ पे दोबारा एक रेंज बाउंड का मोमेंटम कंटिन्यू रख सकता है, जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा, सबसे बेटर रहेगा और हम लोग वही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। मार्केट में वी शेप रिकवरी यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वी शेप रिकवरी तभी पॉसिबल हो सकता है जब कोई बड़ा पॉजिटिव न्यूज़ आ सके। अभी फिलहाल के जिस तरीके से ग्लोबल मार्केट में न्यूज़ चल रहे हैं, कोरोना वापस आने की प्रोबेबिलिटी बढ़ रही है, तो वहाँ पे एक निगेटिव सेंटीमेंट हम लोगों को क्रिएट हो चुका है। लेकिन निगेटिव सेंटीमेंट में अभी भी पैनिकनेस नहीं है। मार्केट में अगर पैनिकनेस आ जाएगा तभी तेज़ गिरावट हम लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट होने तक हम लोग वेट करेंगे तो लेवल देखने के लिए 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अगर 15 मिनट का चार्ट हम लोग ठीक से देखेंगे तो सेम nifty की तरीके का सिनेरियो यहाँ पर डेवलप हो चुका है। मार्केट ने एक अच्छा खासा डाउन साइड का मोमेंटम दिखा दिया है, लेकिन मार्केट लॉन्ग टाइम के लिए यहाँ पर कंसोलिडेट नहीं हो चुका है। कम से कम दो घंटे के लिए अगर मार्केट कंसोलिडेट हो जाता है तो इस दो घंटे में बहुत सारे वीक ट्रेडर यहाँ पर पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर जितने भी लोग बाय करेंगे वो बाय करने वाले यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे। हम लोगों को यही चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम कल के दिन मार्केट कंसोलिडेशन के जोन में बिताए। अगर मॉर्निंग आवर्स में कंसोलिडेशन की जोन में बिताता है और आप आफ्टरनून में को हम लोगों को ब्रेकआउट मिलता है तो वो सबसे बढ़िया ट्रेड रहेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्राइस एक्शन के हिसाब से हम लोगों को जो इकतालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल मिल रहा है यह हमारे लिए क्रूशियल लेवल रहेगा। क्यों क्रूशियल लेवल रहेगा? क्योंकि हम लोगों ने देखा हुआ है हायर टाइम फ्रेम के ऊपर प्राइस एक्शन के हिसाब से मार्केट में यह एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का जोन निकल के आ रहा है। मार्केट यहाँ पर 500 के इकतालीस हज़ार पाँच सौ तीस का जो लेवल है, इस लेवल के करीब मार्केट थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करता है, ऊपर नीचे होता रहेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, कंसोलिडेशन के फेज को कंप्लीट होने देंगे और फिर कंसोलिडेशन के फेज को कंप्लीट होने के बाद मार्केट इसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो हम लोग उस केस में इकतालीस हज़ार पाँच सौ का जो पुट है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हमारा स्विंग हाई के ऊपर का रहेगा। नीचे की साइड में टारगेट हमारा बढ़िया निकल के आ रहा है, लेकिन उसको टाइम लगेगा, एक से दो दिन में भी ये टारगेट आने वाले समय में आ सकता है। मार्केट यहाँ पे जितना ज़्यादा टाइम स्पेंड करेगा उतना हमारे लिए बेटर रहेगा। मैं तो चाहता हूँ कि यहाँ पे सोमवार और मंगलवार के दिन दोनों दिन मार्केट जो है वो अगर रेंज बाउंड सिनेरियो में रहता है और रेंज बाउंड सिनेरियो के बाद बुधवार के दिन हम लोगों को एक बढ़िया ब्रेकआउट मिलता है या फिर गुरुवार के दिन ब्रेकआउट मिलता है तो हमारे लिए ऑप्शन बायर के लिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी हम लोगों को क्रिएट हो जाएगा। तो ये दो दिन में अगर मार्केट ट्रेंडी रहेगा तो कम समय में ज़्यादा पैसा बनने की प्रोबेबिलिटी रहती है। तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए। कुछ डाउट रहेंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.